क्या आप कोई ऐसी चीज़ बता सकते हैं जो कभी खत्म नहीं होने वाली है, हमेशा चलती रहेगी? वेल, ऐसे कुछ केमिकल्स हैं जिनका नाम ही Forever Chemicals है, जो खत्म नहीं होते हैं और ये हमारी बॉडी के लिए बहुत डेंजरस होते हैं। ये हमारी बॉडी के लिए डेंजरस कैसे होते हैं? ये कैंसरस होते हैं, ये हमारी बॉडी की ग्रोथ को डिटोरिएट करते हैं, ये हमारी बॉडी में हाई कोलेस्ट्रॉल लेवल्स पैदा करते हैं और इनकी वजह से हार्ट डिजीज का रिस्क काफ़ी बढ़ जाता है और हमारा जो इम्यून सिस्टम है, जो वैक्सीन के लिए रिस्पॉन्स का काम करता है, उसको ये वीक कर देते हैं। इन केमिकल्स को जाना जाता है पी एफ ए एस के नाम से और ये लिटरली हर जगह पर पाए जाते हैं और हम ह्यूमंस ने इनको हर जगह पर पहुंचाया है, नेचुरली ऑकरिंग सब्सटेंस नहीं है। क्या आज सुबह आपने नॉन स्टिकी पैन में एग बनाकर खाया है या फिर आपने फूड कंटेनर में कहीं से टेक अवे करके पिज्जा मंगाया है या फिर आप खुद जाके पिज्जा खाकर आए हैं या फिर फ्रेंच फ्राइज खाकर आए हैं, तो आपने अपने आप को Forever Chemicals से एक्सपोज कर लिया है। आइए जानते हैं ये Forever Chemicals क्या है। मैं हूं सुधीर कुमार और आपका स्वागत है आज के इस इंटरेस्टिंग वीडियो में। Forever Chemicals क्या है? Forever Chemicals एक ग्रुप ऑफ कंपाउंड्स है जिसमें 4700 कंपाउंड्स हैं और ये सारे कंपाउंड्स कार्बन और फ्लोरीन बॉन्ड को यूज करके बनाए गए हैं। कार्बन फ्लोरीन बॉन्ड केमिस्ट्री का स्ट्रॉन्गेस्ट बॉन्ड माना जाता है। ये हीट, सनलाइट या फिर वाटर से ब्रेक नहीं किया जा सकता है। और आज की इस जनरेशन में हर कंपनी अपने प्रोडक्ट को water resistant, stains resistant, heat resistant, moisture resistant बना रही है। और इन प्रोडक्ट्स में यूज होने वाले मेनली दो टाइप के पी एफ ए एस होते हैं, उनका नाम है P F O A and P F O S. आपके स्टेन्स फ्री कारपेट्स में, आपके फूड पैकेट्स में, आपके पिज्जा बॉक्स में, नॉन स्टिकी पैन में, आपके वाटर रेजिस्टेंट मेकअप में, आपके शैम्पू में, आपके रेन प्रूफ कोट्स क्लोथ्स में, हर वो चीज जो heat resistant, water resistant, moisture resistant, stains resistant है, वहां पर आपको Forever Chemicals मिलेंगे। वेल, इन Forever Chemicals का हमारी बॉडी पर क्या इफेक्ट पड़ता है? ये हमारी बॉडी के लिए कैंसरस होते हैं, ये हमारी बॉडी के रिप्रोडक्टिव सिस्टम को वीक कर देते हैं, ये हमारे इम्यून सिस्टम को वीक कर देते हैं और इससे बर्थ डिफेक्ट्स भी बच्चों में आते हैं और उनकी ग्रोथ पर असर पड़ता है। ऐसे एरिया जहां पर पी एफ ए एस इंडस्ट्रीज काम करती हैं, वहां पर आसपास में रहने वाले लोगों पर स्टडीज करके रिसर्चर्स ने पता लगाया है कि इसका डायरेक्ट लिंक है हाई कोलेस्ट्रॉल लेवल से, थायराइड प्रॉब्लम से, किडनी डैमेज से, लीवर डैमेज से और हमारे हाई कोलेस्ट्रॉल लेवल से। वेल, एनवायरमेंटल वर्किंग ऑर्गेनाइजेशन ये कहता है कि हमारे ड्रिंकिंग वाटर में वन पार्ट्स पर ट्रिलियन से कम Forever Chemicals या पी एफ ए एस होने चाहिए। लेकिन कौन इसको चेक करता है और कौन इसको रेगुलेट करता है? गंगा नदी से लिए गए सैंपल्स में पंद्रह अलग-अलग टाइप के पी एफ ए एस मिले हैं और यमुना के पास में इनका लेवल काफी इंक्रीज मिला है। जहां से गंगा ओरिजिनेट होती है वहां पर पी एफ ए एस नहीं मिले हैं, लेकिन डाउन स्ट्रीम में जाने के बाद पंद्रह अलग-अलग टाइप के पी एफ ए एस मिले हैं। और गंगा नदी में रहने वाली सारी फिशेस की बॉडी में ये पी एफ ए एस पाए गए हैं और इसका मतलब ये है कि हमारे फूड चेन में भी ये पीएफएएस एंटर कर चुके हैं। पहले ये जो Forever Chemicals है नेचुरली पैदा होने वाले सब्सटेंस नहीं है, ये मैन मेड सब्सटेंस है जो हमने बनाए हैं। और बस कुछ समय की बात है, इनका लेवल इतना बढ़ जाएगा कि हमारे लिए काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम्स पैदा करेंगे। तो क्या गवर्नमेंट्स को इन पीएफएएस को बैन कर देना चाहिए? वेल डेनमार्क ने ऐसा किया है और डेनमार्क ने अपने फूड पैकेजिंग में पीएफएएस का यूज़ करने से स्ट्रिक्टली मना किया है। हमारी गवर्नमेंट भी ऐसे ही कुछ बेंचमार्क सेट करती है, लेकिन इंडस्ट्री जो है वो एक पीएफएएस की जगह दूसरे इक्वली डेंजरस पीएफएएस का यूज करने लग जाते हैं। तो हमें अपनी तरफ से क्या करना चाहिए जिससे हम इन Forever Chemicals से एक्सपोज होने से बच सकते हैं? आप अपने वाटर सप्लायर को वाटर के लेवल्स टेस्ट करने के लिए बोल सकते हैं और आप फूड पैकेजिंग या फिर वाटर पैकेजिंग के ऊपर लेबल्स चेक कर सकते हैं। ऐसे केमिकल्स जिनके नाम में फ्लोरो और पीटीएफई आता है, ऐसे केमिकल्स को बाई ना करें। वाटर रेजिस्टेंट मेकअप ना पहने और नॉन स्टिकी पेन्स में कुकिंग ना करें और जितना हो सके उतना घर पर अपने स्टील के बर्तनों में ही कुकिंग करें। बाहर से फूड पैकेजिंग के जो बॉक्स आते हैं उनमें अपना खाना ना लेकर आएं। माइक्रोवेव में बने हुए पॉपकॉर्न ना खाएं। कन्वेंशनल तरीके से पॉपकॉर्न्स बनाकर आप उनका यूज कर सकते हैं। और ऐसे क्लोथ्स या फिर ऐसे रेन कोट्स जो वाटर प्रूफ होते हैं उनका इस्तेमाल ना करें। और वाटर रेजिस्टेंट ग्लव्स या फिर क्लोथ्स या रेन कोट्स या फिर कारपेट्स का इस्तेमाल ना करें। आजकल की नई जनरेशन के जितने भी प्रोडक्ट्स हैं वो भले ही हमारे लिए ज़्यादा कन्वीनियंट हैं, लेकिन जब तक वो टेस्टेड नहीं है तब तक वो हमारी बॉडी के लिए हार्मफुल हैं और आने वाले टाइम में काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम कर सकते हैं। आप अपने विचार नीचे कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। आने वाले ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।